जय माँ मातंगी मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों, आज की जो जानकारी है ये सभी लोगों के लिए महत्वपूर्ण है, जो लोग अपना तंत्रकाट करा चुके हैं या तंत्रकाट कराना चाहते हैं या जो लोग गुरु दीक्षा लेना चाहते हैं, उन सभी के लिए, और जो पेशी वाले लोग हैं उनके लिए भी अति महत्वपूर्ण है। और आप सभी को मैं सबसे पहले बता दूं कि जो दरबार है इसी महीने के 21 तारीख से चालू होगा, मतलब 21 जनवरी से दरबार चालू होगा और 10 फरवरी को जो है दरबार क्लोज हो जाएगा। 10 फरवरी को दरबार बंद हो जाएगा, ठीक है। फिर से मैं बता रहा हूँ, दरबार चालू होगा इसी महीने के 21 तारीख से, मतलब 21 जनवरी से दरबार चालू होगा और 10 फरवरी को जो है दरबार बंद हो जाएगा। तो आप सभी लोग जो है 20 तारीख तक पहुंचने की कोशिश करें या जो भी आप अपने सुविधा अनुसार पहुंचेंगे। याद रखिएगा 10 फरवरी को लेकिन दरबार बंद हो जाएगा। तो ये जो दरबार है 20 दिन के लिए लगने वाला है और इस दरबार में आप सभी लोगों को आना है। जिन लोगों ने अब तक तंत्रकाट कराया है उन सभी को इस बार आना अति आवश्यक है। जिन लोगों ने भी तंत्रकाट आज तक कराया है वो सभी लोग आके अपनी उपस्थिति दर्ज कराएंगे। आपकी जो माता रानी के सामने पेशी है वो होना अति आवश्यक है। इस बार की पेशी बहुत महत्वपूर्ण रखती है आप सभी के लिए। और मैं बताना चाहता हूँ, जो लोग मेरे से गुरु दीक्षा लेना चाहते हैं वे सभी लोग गुरु दीक्षा लेने के लिए आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और याद रखिए, जिन लोगों ने तंत्रकाट कराया है और अभी तक जिन लोगों ने नारियल नहीं बांधा है तो वो लोग आकर दरबार में सबसे पहले लाल कपड़े में मन्नत का नारियल बांधेंगे। और जो लोग मन्नत का नारियल बांध चुके हैं वो लोग अभी जो पेशी पे आएंगे तो वो लोग घंटी लाएंगे साथ में, छः इंच से बड़ी घंटी होनी चाहिए, वो घंटी आप संकल के साथ लाकर बांधेंगे। मेरे पास लेकर आएंगे, पहले मैं अभिमंत्रित करके दूंगा, उसके बाद आप लोग अपने सर से पैर तक तीन बार उतार कर उसके बाद ही जो है घंटी को बांधेंगे। इस बात का विशेष ध्यान रखें। अच्छा, जो लोग लाल कपड़े का नारियल बांध चुके हैं, घंटी भी बांध चुके हैं, उन लोगों को इस बार जो है पीले कपड़े का नारियल बांधना है। पीले कपड़े में नारियल को रख कर मेरे पास लाएंगे, मैं अभिमंत्रित करके दूंगा और उस नारियल को आप लोग जो है ले जाकर मंदिर में बांधेंगे। और ये नारियल किस लिए है? ये नारियल इसलिए होगा कि ये आपसे सुरक्षा करे, आपकी मनोकामना पूरी करे, आपके परिवार में कोई विघ्न ना आए दोबारा। इसके लिए ये होता है कि माता रानी आपका सुरक्षा करे। फिर आप जब आप अगले पेशी पर आएंगे तो इस नारियल को निकालेंगे, क्योंकि ये नारियल जो है शक्ति नारियल होगा। ये जो साधारण श्री फल नहीं होगा, इसमें माता रानी की शक्ति होगी। और इस नारियल को, यानी उस पीले कपड़े वाले नारियल को, कोई भी कप, कोई भी नारियल खोल सकते हैं जो पीले कपड़े में बांधा हुआ होगा, वो नारियल खोलकर आप लेकर जाएंगे और अपने घर पर बांधेंगे, ठीक है। ये शक्ति श्रीफल है, मतलब अभी जो लोग लाल कपड़े वाला नारियल बांध चुके हैं, घंटी बांध चुके हैं, वो लोग इस बार आके पीले कपड़े में नारियल को बांधकर माता रानी के पास बांधेंगे। और अगले पेशी पर जब आएंगे तब पीले कपड़े में बांधा हुआ कोई भी नारियल आप लोग खोल सकते हैं। ऐसा जरूरी नहीं कि आपने बांधा वाला ही नारियल आपको ढूंढ के खोलना है, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और जिन लोगों की मन्नत पूरी हो चुकी है, जिन लोगों ने भी मन्नत का नारियल बांधा था, अगर उनकी मन्नत जो जो पूरी हुई है तो वो लोग आकर अपनी मन्नत की जो क्रिया है वो पूरी करेंगे। मतलब आपको आना होगा, कोई भी एक नारियल खोल कर उसे हवन में जलाना होता है। तो ये प्रक्रिया आप लोग याद से पूरी करें, अन्यथा जो आपकी मन्नत पूरी हुई है वो ज़्यादा दिन आपके साथ नहीं रहेगी, अगर रहेगी भी तो उसमें बहुत विघ्न आते रहेंगे। तो इसलिए याद रखिए, कभी भी देवी देवताओं का कोई भी कर्म अगर है तो उसे अधूरा नहीं रखा जाता है, उसे पहले पूर्ण करना अति आवश्यक है। तो आप सभी लोग 20 तारीख से आना चालू कर सकते हैं। दरबार चालू हो रहा है। बहुत लोग पूछ रहे थे कि गुरुजी दरबार कब से चालू हो रहा है, कब से चालू हो रहा है, तो मैंने आज आपको बता दिया। आशा करता हूँ ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। फिर मिलूंगा किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को जय मां मातंगी।